हे फ्रेंड्स वेलकम कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग है आपके पर्सन आपके बारे में क्या soch rahe हैं, क्या feel kar rahe हैं। दो कार्ड्स हैं, आपको एक कार्ड चूज़ करना है। रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी, लेकिन स्टिल जनरल है तो ज़रूरी नहीं है सबसे करे। अगर आपसे करे तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर से करें। आई होप आप लोगों ने अपना कार्ड चूज़ कर लिया होगा। सभी जेंडर्स के लिए है रीडिंग, सभी रिलीजियंस के लिए है। सो, जिन्होंने ये फर्स्ट कार्ड चूज़ किया है स्ट्रेस, आपके पर्सन ना इस टाइम काफ़ी स्ट्रेस में है आपके रिश्ते को लेकर, इस कनेक्शन को लेकर। उन्हें नहीं समझ में आ रहा आगे कैसे बढ़ें। क्यों? क्योंकि उनकी फैमिली का इन्फ्लुएंस काफ़ी ज़्यादा है। उनकी फैमिली की उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो सकती हैं, या फिर उनकी फैमिली नहीं चाहती कि आप दोनों एक एक हों, एक साथ रहें। तो फैमिली यहाँ पर मेन बैरियर है जिसने उनको रोक के रखा है। जब जब वो आगे बढ़ते हैं फैमिली उनको रोक देती है, उनको आगे नहीं बढ़ने देती, जिसकी वजह से वो काफ़ी स्ट्रेस हैं और कुछ भी डिसाइड नहीं कर पा रहे, कोई भी एक्शन नहीं ले पा रहे। एंड एरीज, लियो, सैजिटेरियस की एनर्जी काफ़ी प्रोमिनेंट है यहाँ पर। Seven, sixteen, twenty five important dates हो सकती हैं या इंपॉर्टेंट नंबर हो सकते हैं आपके लिए। जिन्होंने सेकंड कार्ड चूज़ किया है चैरियट, अगेन सेवन, हो सकता है आप सभी को seven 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 angel number दिखते हो, जिसमें एंजल्स आपको कहना चाहते हैं कि वो आपके साथ हैं हर कंडीशन में। तो जिन्होंने कार्ड नंबर टू चूज़ किया है उनके पर्सन आपको लेकर बहुत पॉजिटिव हैं, ऑप्टिमिस्टिक हैं, फ्यूचरिस्टिक हैं, एक्शन लेने के लिए ऑलमोस्ट रेडी हो चुके हैं, लाइफ में सभी चीज़ों को बैलेंस कर, कर चुके हैं, जिसके बाद अब उन्हें सिर्फ एक्शन लेना है और वो ऑलरेडी रेडी हैं। नेक्स्ट सेवन वीक्स में, सेवन डेज़ में आपका रिश्ता बहुत बेहतरीन हो सकता है और जिस एक्शन का आप बहुत टाइम से वेट कर रहे थे वो एक्शन आपको आपके पर्सन का रिसीव हो सकता है। So may God bless you. यहाँ पे भी जो नंबर है मुझे one, nineteen, twenty eight, ten, two, eleven, nineteen, twenty eight and five, fourteen, twenty three, seven, sixteen, twenty five आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट दिखाई देते हैं। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी काफ़ी प्रोमिनेंट है। आई होप ये रीडिंग रेजोनेट की होगी। Please do like, share and comment. Thank you so much for watching. May God bless you.